Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले जो कि आप सभी के हर एक एग्जाम में यहाँ से अच्छे खासे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। उस टॉपिक का नाम है स्टूडेंट नोबेल पुरस्कार 2023। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे नोबेल पुरस्कार 2023 से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, जहां पर कि हम लोग कवर करेंगे करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक जीके को भी इसके कंप्लीट करेंगे। आप सभी के नोबेल पुरस्कार से पूछे जाने वाले उन सभी प्रश्नों का यहाँ पर संग्रह लिया गया है, जहां से कि आप सभी के एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं और प्रश्न के साथ साथ इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स भी आप सभी के लिए लिए गए हैं। तो ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो तक, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास को। आज के क्लास का जो फर्स्ट प्रश्न है आप सभी का, पहला प्रश्न कर रहे हैं कि भौतिकी विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है। पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए। करें कि भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए में पी आर ए एगोस्टीन एगोस्टिनी, दूसरा में है बी में है एनी एल हुइलियर, सी में फे, फेरेक क्रास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये सभी को भौतिकी विज्ञान के क्षेत्र में 2023 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, और यहाँ पर इसके बात कर लेते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। आप सभी के एग्जाम में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, थोड़ा सा इसको अच्छे तरीके से रीड कीजिएगा। अगर आप सभी को इस वीडियो का पीडीएफ भी चाहिए तो मैं आप सभी का इसका पीडीएफ भी दूंगा, तो मैं वीडियो में बताऊंगा कि आप सभी कहां से जाकर के इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। कह रहा है कि क्यों दिया जाएगा यह पुरस्कार, इन्हें पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश के एटो सेकंड सेकंड पल्स उत्पन्न करने वाला प्रयोगात्मक विधि को खोजने के लिए दिया जाएगा। इन्हें जो भौतिकी के क्षेत्र में पुरस्कार दिए जाता दिए जाने वाले हैं, इसी के कारण इन्हें पुरस्कार दिया जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर टू।
उ प्रश्न प्रश्न कइले बाड़न। त उ प्रश्न करिहन त उ कहाँ
प्रश्न नंबर टू कह रहा है कि आपसी का चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है।
वही कह दिहन हम त वीडियो बनावत हम का करी।
तो चिकित्सा के क्षेत्र में बात करें तो ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है कि कैटलिन कारिको, बी में डू वेसमैन, सी में उपयुक्त दोनों और डी में इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ए और बी दोनों व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में यानी कि मेडिसिन के क्षेत्र में दिया गया है।
अगले प्रश्न को बात करते हैं, यहाँ पर इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स को कवर कर लेते हैं। करें क्यों दिया जाएगा, तो ये पुरस्कार इनके न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधनों से संबंधित उनकी खोजों के लिए प्रदान किया जाएगा, जिसके कारण कोविड नाइन्टीन के खिलाफ प्रभावी एम आर एन ए तक का विकास संभव हो सका है। ये क्वेश्चन आप सभी के स्टूडेंट बिलीव, विश्वास मानिएगा आने वाले हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है ना। बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर थ्री। प्रश्न नंबर थ्री आप सभी से पूछा जा रहा है कि नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी। तो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत की बात करें कि नोबेल पुरस्कार का शुरुआत कब हुआ था, तो राइट आंसर हो जाएगा 1901 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार का शुरुआत किया गया था। ऑप्शन नंबर टू आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का, ठीक है। अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर फोर। प्रश्न नंबर फोर आप सभी का दिया गया है कि नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है। इसकी स्टैटिक जीके से भी आप सभी के एग्जाम में अच्छे खासे प्रश्न पूछे जाते हैं पुरस्कार और संबंध के सम्मान के रिलेटेड बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ये छह क्षेत्रों में आप सभी के नोबेल पुरस्कार को दिया जाता है। अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर फाइव। प्रश्न नंबर फाइव का है कि नोबेल पुरस्कार कि, आ, किन की याद में हर साल दिया जाता है। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है कि जो नोबेल पुरस्कार दिया जाता है वो किसके याद में दिया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आप सभी का फाइव का अल्फ्रेड नोबेल के ये आ, याद में ये नोबेल पुरस्कार सम्मानित किया जाता है छह क्षेत्रों में, और पहली बार 1901 ईस्वी में दिया गया था पहली बार, ठीक है ना। यहाँ पर आप सभी के नोबेल पुरस्कार से बनने वाले उन सभी प्रश्नों का संग्रह लिया गया है जहां से कि एग्जामिनर आप सभी के प्रश्न पूछ सकता है। अगला प्रश्न है सिक्स नंबर कि नोबेल पुरस्कार हर साल कब दिया जाता है, यानी कि नोबेल पुरस्कार हर साल किस तिथि को दिया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा दस दिसंबर को नोबेल पुरस्कार से नवाजा जाता है व्यक्तियों को। अगला प्रश्न है आप सभी का, और उससे पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये इकलौता चैनल है जहां पर आप सभी के लिए डेली बेहतर से बेहतरीन करने का प्रयास किया जाता है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन कर रहा है कि पहली बार पुरस्कार कब दिए गए थे। तो पहली बार बात करें वो तो दिया गया था 1901 में, लेकिन ये टाइम एग्जैक्ट टाइम क्या था, तो ये 10 दिसंबर 1901 ईस्वी को पहली बार नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर एट। एट नंबर प्रश्न करें कि नोबेल पुरस्कार से तीन बार सम्मानित एकमात्र संगठन कौन सा है, यानी कि नोबेल पुरस्कार से तीन बार सम्मानित एकमात्र संगठन कौन सा है जिसे कि नोबेल पुरस्कार से तीन बार नवाजा गया था। राइट आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति को नोबेल पुरस्कार से तीन बार सम्मानित किया गया है। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए।
अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट प्रश्न नंबर नाइन। नाइन नंबर प्रश्न आपसे से पूछा जा रहा है कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले आ, सबसे कम उम्र वाले व्यक्ति कौन थे। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये थोड़ा सा यूनिक क्वेश्चन है आप सभी के लिए। तो कह रहा है कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन थे। ऑप्शन नंबर ए में अबी अहमद अली, बी में इंदिरा गांधी, सी में मैरी मैरी क्यूरी और डी में है मलाला यूसुफ जाई। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का क्वेश्चन नंबर नाइन का आ, मलाला यूसुफ जाई हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर दस। दस नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि अंग्रेजी भाषा में साहित्य के क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे। तो अंग्रेजी भाषा में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति की बात करें कि पहले व्यक्ति कौन थे, तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस का आप सभी का रुडयार्ड लिपलिंग, लिपलिंग हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस का ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर प्रश्न आपसे से पूछा जा रहा है कि भौतिकी के क्षेत्र में, भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे। तो पहले व्यक्ति की बात करें कि भौतिकी के क्षेत्र में किन्हें नोबेल प्राइज से नवाजा गया था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Wilhelm Conrad Roentgen. Option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का। स्टूडेंट आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला, आप सभी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर इसका आप सभी को पीडीएफ भी चाहिए तो मैं आप सभी को वीडियो में बताऊंगा कि कहां से आप सभी इसका पीडीएफ डाउनलोड कर एक छोटा सा नोट्स अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए तैयार कर सकते हैं। ठीक है ना। बारह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि नोबेल नोबेल शांति पुरस्कार से, नोबेल यानी कि नोबेल पुरस्कार शांति पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले महिला कौन थी, यानी कि पहली महिला कौन थी जिन्हें कि नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था, वो भी शांति यानी कि पीस के लिए। तो राइट आंसर हो जाए क्वेश्चन नंबर बारह का Baroness Worth Sophie Felicita on Suttner. Option number B आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर तेरह। तेरह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पहली बार नोबेल पुरस्कार किनको मिला था। तो नोबेल पुरस्कार की बात करोगे पहली बार, यहाँ पर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, एकदम बेहतरीन तरीके से एकदम ध्यान से सुनिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है ना। कह रहे कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पहला नोबेल पुरस्कार किनको मिला था, तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह का आप सभी का हो जाएगा उपयुक्त दोनों, उपयुक्त दोनों को दिया गया था रेगनर क्रिप्स और जन टिबरन जेन को, ये दोनों व्यक्तियों को दिया गया था जो कि एक नॉर्वे और एक नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर आप सभी का चौदह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना। चौदह नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि शांति का नोबेल पुरस्कार, शांति का नोबेल पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? जो शांति के जो नोबेल पुरस्कार होते हैं वो किसके द्वारा दिए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए में नॉर्वे, बी में स्विजर स्विट्जरलैंड, सी में है अमेरिका और डी में ब्रिटेन। राइट आंसर हो जाएगा ये पुरस्कार जो है नॉर्वे के द्वारा दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी के कंफ्यूज नहीं होना, ये थोड़ा सा सीजर ये आप सभी का दूसरा देश भी इसको सम्मानित करता है, तो इसमें आप सभी को घबराने वाली बात नहीं, वो सारे प्रश्नों को कवर किया गया है जहां पर कि आप सभी के हर एक डाउट को क्लियर किया जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी का पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर प्रश्न कर रहा है कि शांति क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो शांति के क्षेत्र में बात करें तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नॉर्वे की संसद द्वारा चुनी गई पांच सदस्यीय समिति के द्वारा ये पुरस्कार को सम्मानित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर सोलह। सोलह नंबर प्रश्न आपसे से पूछा गया है कि रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार कौन प्राप्त करता है, कौन प्रदान करता है? तो ये बात करें हम अगर रसायन विज्ञान में बात करें, अभी हम लोगों ने बात किया शांति के तो वो नॉर्वे देता है, भौतिकी वाला आप सभी ने देखा कि नॉर्वे की संसद देती है, लेकिन रसायन विज्ञान की बात करें तो ये किसके द्वारा सम्मानित किया जाता है? तो ये किया जाता है the Royal Swedish Academy of Sciences Sweden के द्वारा ये पुरस्कार को सम्मानित किया जाता है। थोड़ा सा रिकवरी कर लेते हैं कि नोबेल पुरस्कार दोस्तों आप सभी का 1901 ईस्वी में देना स्टार्ट हुआ था, पहली बार ये 10 दिसंबर और 1901 ईस्वी में दिया गया था। उसके बाद बात करें किस तिथि को दिया जाता है, तो 10 दिसंबर को ये पुरस्कार दिया जाता है। अगले प्रश्न को और बात करते प्रश्न नंबर सत्रह। सत्रह नंबर प्रश्न आपसे से पूछा गया है कि चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो चिकित्सा के क्षेत्र में बात करें कि नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का यहाँ पर क्रोलिस क्रोलिस्का इंडस्ट्रीज स्वीडन। ये सारे जो पुरस्कार है स्वीडन से प्राप्त किए जाते, प्रदान किए जाते हैं, लेकिन अलग-अलग इसका फील्ड बनाया गया है, ठीक है ना। अगला प्रश्न आप सभी का अठारह नंबर प्रश्न ध्यान से देखिएगा, कौन सी संस्था भौतिकी विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान करती है? तो बात करें कौन सी संस्था भौतिकी विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त कर, प्रदान करती है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा स्वीडन और Royal Sweden Academy of Science Sweden के द्वारा ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है।
अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट, प्रश्न नंबर उन्नीस। उन्नीस नंबर प्रश्न आपसे से पूछा जा रहा है कि गणित का नोबेल पुरस्कार किसे आ, कहा जाता है? गणित का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का ऑप्शन नंबर ए में दिया है भारत रत्न, बी में है ऑस्कर अवार्ड, सी में एबेल पुरस्कार और डी में प्रित्जकर पुरस्कार। राइट आंसर हो जाएगा 19 का आप सभी का एबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का। ठीक है स्टूडेंट, अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं प्रश्न नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी नंबर प्रश्न कह रहा है कि अभी आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न लिया गया, जो कि अभी आने वाला हर एक प्रश्न आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा, तो वीडियो को थोड़ा सा भी इसकी मत कीजिएगा। अगला प्रश्न है कि अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? तो अर्थशास्त्र थोड़ा सा बाद में इसमें ऐड किया गया था, तो इसलिए प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी। राइट आंसर हो जाता है आप को उन्नीस सौ उन्नीस सौ संतानवे उन्नीस सौ संतानवे में इसको नाइनटीन नाइन्टी सेवन में इसे दिया देना स्टार्ट किया गया था। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर twenty one. Twenty one number प्रश्न आपसे से पूछा गया है कि नोबेल पुरस्कार मरणोपरांत दिया जाना कब से समाप्त किया गया? यानी कि ये पुरस्कार अब ये देना स्टार्ट बंद किया गया कि मरने के बाद अब ये पुरस्कार किसी को भी नहीं दिया जाएगा। तो ये किन दिन स्टार्ट हुआ था? तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर में शुरू किया गया था, समाप्त किया गया। हाँ, कब समाप्त किया गया, ठीक है ना। अगला प्रश्न है उसी को ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न कर रहा है कि उन्नीस सौ उनासी में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन थी? यानी कि क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसी के भारतीय महिला से संबंधित हो जाता है और ये पहली महिला भी है जो कि आपसी के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये बात करें राइट आंसर हो जाए ट्वेंटी टू का आपसी का मदर टेरेसा जी को पहली बार ये जो कि पीस के लिए दिया गया था, यानी कि शांति के लिए पहली बार इन्हें नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न पूछा गया है कि प्रथम भारतीय कौन थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था, यानी कि पहले भारतीय कौन थे जिन्हें कि नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर रविंद्रनाथ टैगोर, सॉरी रविंद्रनाथ टैगोर जी को आ, ये पुरस्कार दिया गया था, जो कि आप सभी को बता दें कि ये लिटरेचर के लिए दिया गया था, यानी कि इन्हें साहित्य के लिए और ये गीतांजलि के लिए ये पुरस्कार को प्राप्त किए थे। ये गीतांजलि एक पुस्तक लिखे थे जिसके लिए नोबेल पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया था। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर twenty four. Twenty four number प्रश्न कर रहा है कि शांति यानी कि पीस का नोबेल पुरस्कार 2022 किसे सम्मानित किया, किस पुरस्कार किसे दिया गया है? तो 2022 की बात करें शांति के पुरस्कार किसे दिया गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का, यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ट्वेंटी फोर का, आप सभी देख सकते हैं कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तीनों व्यक्तियों को 2022 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है ना, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, क्योंकि कई बार एग्जाम में आप सभी के पिछले साल का current affairs का क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का 25 नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया था? यानी कि इकोनॉमिक्स की बात करें कि इकोनॉमिक्स में 2022 में किसे नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो इन तीनों व्यक्तियों को सम्मानित किया गया था, डगलस, ड, डगलस डब्ल्यू डायमंड, बी में है वेन एस वर्कन के वर्ना के और सी में फिलिप एच डाइविंग। इन तीनों व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25 का। अगला प्रश्न है आप सभी को 26 नंबर की दुनिया का पहला सॉरी दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित नोबेल शांति पुरस्कार 2022 किसने जीता है? दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिएगा यहाँ पर कि क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर हो जाए आप सभी का यहाँ पर उपयुक्त ने, उपयुक्त सभी ने इस इस पुरस्कार को जीता था। ठीक है ना, ये तीनों व्यक्ति जो आप सभी को दिखाई दे रहे तीनों व्यक्ति इस पुरस्कार को जीते थे। अगला प्रश्न है आप सभी का यहाँ पर 27 नंबर की साहित्य यानी कि लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा उसी का एनी एन कॉस, जो कि फ्रांसीसी लेखिका हैं, उन्हें 2022 के नोबेल पुरस्कार यानी कि साहित्य के लिए नवाजा गया था। अगला प्रश्न है उसी का 28 नंबर की भौतिकी विज्ञान यानी कि फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया था? तो 2022 की, 2022 की बात करें कि जो भौतिक के क्षेत्र में किसे दिया गया था, 28 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का उपयुक्त सभी व्यक्तियों को दिया गया था। ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 28 का। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का 28 नंबर फिर यहाँ पर दोहरा दिया गया, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं, और थोड़ा सा टाइपिंग करने में आप सभी का दिक्कत हो जाता है। तो कह रहा है कि रासायनिक विज्ञान यानी केमिस्ट्री में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया था? तो केमिस्ट्री के क्षेत्र में बात करें तो उपयुक्त सभी व्यक्तियों को दिया गया था। ठीक है ना, उपयुक्त सभी व्यक्तियों को यहाँ पर आप सभी के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है 29 नंबर कि चिकित्सा फिलोसफी एंड मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया था? तो 29 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का, आप सभी का हो जाएगा अस्वाते पैबो, जो कि स्वीडन से हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 29 का। ठीक है स्टूडेंट, अगला प्रश्न है उसी का 30 नंबर कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में बात करें कि नोबेल पुरस्कार कौन प्राप्त, कौन प्रदान करता है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का रॉयल Swedish academy of sciences Sweden आप सभी को प्रदान करता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। तो अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर थर्टी वन नंबर का रहा है कि दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहली और एकमात्र महिला कौन थी? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का मैरी क्यूरी को ये दो क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ठीक है ना। अगला प्रश्न है आप सभी का थर्टी थर्टी टू नंबर प्रश्न और आज का ये लास्ट प्रश्न है आप सभी के लिए। कह रहे कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अब तक के किन दो भारतीय को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का उपयुक्त दोनों को अमर्त्य सेन उन्नीस सौ अंठानवे और अभिजीत बनर्जी उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार उन्नीस। तो आज का क्लास यहीं तक दोस्तों। आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा इनमें जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगता है प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। अगर वीडियो अच्छा लगता है आपसे इस वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा अपने दोस्त फ्रेंड और रिलेटिव के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.